अगर आपका मोबाइल फ़ोन आपसे गलती से फॉर्मेट हो गया है और इस मोबाइल फ़ोन के अंदर आपके फ़ोटोज़ थे और वीडियोज़ थे जो आपके काफ़ी पर्सनल है और आप चाहते हैं उन फोटो और वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में वापस लाना और उन्हें वापस लाने के लिए आपने काफ़ी ऐप ट्राई कर ली है मगर आपके फ़ोटो और वीडियो वापस नहीं आए हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपने फ़ोटो और वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में वापस ला सकते हैं, वो भी ओनली पाँच मिनट के अंदर। तो अगर आप चाहते हैं अपने फ़ोटो और वीडियो को वापस लाना तो आप वीडियो को कंप्लीट देखें, इसकी बिल्कुल भी ना करें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। दोस्तों, अगर आपका मोबाइल फ़ोन आपसे गलती से फॉर्मेट हो गया है और आप चाहते हैं अपने फ़ोटो और वीडियो को वापस लाना, क्योंकि वे फ़ोटो और वीडियोस आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप अपने फ़ोटो और वीडियोस को वापस ला सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम अपने फ़ोटो को कैसे वापस ला सकते हैं। उसके लिए आपको आना है प्ले स्टोर पे, यहाँ पर आपको सर्च करना है डिस्क डिजायर, ये आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने ये ऐप आ जाएगा। आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। बात करें इस ऐप की रेटिंग की, 3.6 इस ऐप की रेटिंग है और 10 करोड़ प्लस इस ऐप के डाउनलोड है। रेटिंग थोड़ी कम है मगर काफ़ी यूज़र के यहाँ पर फोटो वापस आए हैं। डाउनलोड तो इस ऐप के काफ़ी ज़्यादा हैं। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में सिंपली ओपन यहाँ से कर लेना है। ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। अगर आप चाहते हैं अपने फ़ोटो को वापस लाना तो आप क्लिक करेंगे सर्च फॉर लॉस्ट फोटो पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गो टू सेटिंग्स पे क्लिक करना है, परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है और आपके फ़ोटो यहाँ पर वापस आने स्टार्ट हो जाएंगे। जो भी फ़ोटो आपके डिलीट हो गए थे आपका मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट होते समय, तो वे फ़ोटो के वापस आने के चांसेस आपके यहाँ पर 70% होते हैं। जो भी फ़ोटो आपके मोबाइल फ़ोन से डिलीट हुए हैं, यानी जब आपने मोबाइल फॉर्मेट करा था उस टाइम जो फ़ोटो थे वो डिलीट हो गए थे, वो सभी यहाँ पर रिकवर होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हमें कितना टाइम लगता है फ़ोटो वापस लाने में। दोस्तों, नीचे आपके सामने स्कैनिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। जो भी आपके फ़ोटो रहेंगे वो सब यहाँ पर आकर शो हो जाएंगे, कितने फ़ोटो आपके अभी तक रिकवर हो गए हैं। और अगर आप चाहते हैं इन फोटो को अपनी गैलरी में सेव करना तो उसके लिए आपको इन पर एक बार टिक लगाना है इस तरह से। उसके बाद आपको क्लिक करना है रिकवर पे और नीचे आपके सामने ऑप्शन आएगा save the file to a custom location on your device का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको अपने किसी एक फोल्डर को सिलेक्ट करना है जिस फोल्डर में आप ये फोटो सेव करना चाहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम इस फोल्डर में ये फोटो सेव करना चाहते हैं तो हम क्लिक कर देंगे यूज़ this folder पे और अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद ये फोटो हमारे वहां पर जाकर सेव हो जाएंगे। तो अब नो thanks पे क्लिक करते हैं, यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आता है सर्च फॉर लॉस्ट वीडियो का। अगर आपके मोबाइल फोन से आपकी पर्सनल वीडियो भी डिलीट हो गई थी तो आप उन्हें भी यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको फोटो रिकवर कर कर दिखाए हैं।
तो यहाँ से अब हम बैक करते हैं। अब बात कर लेते हैं जो फोटो हमने यहाँ से रिकवर करे हैं वो कहाँ पर सेव होते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना है माई फाइल्स। ये सर्च करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है, इंटरनल स्टोरेज को ओपन करना है। यहाँ पर हम फोल्डर वन सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फोटो हमारे मोबाइल फ़ोन से डिलीट हुए थे जब हमने अपना मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट करा था, तो वो फोटो यहाँ पर आकर सेव हो गए हैं। अब हम इन फोटो को ओपन भी कर सकते हैं और इन फोटो को हम यहाँ से कॉपी कर कर अपने लैपटॉप में सेव कर सकते हैं और जो इन फोटो की क्वालिटी है वो भी यहाँ पर डाउन नहीं हुई है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी अभी के टाइम में भी इन फोटो की है। एक तरीका आपके पास ये होता है आपके फोटो और वीडियोस को वापस आने का, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। अब बात कर लेते हैं अगर हमारे फोटो और वीडियोस हमारे मोबाइल फ़ोन में इस तरह से भी वापस नहीं आते हैं तो फिर कैसे वापस आएंगे। दोस्तों अब आपको आना है प्ले स्टोर पे। यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है यहाँ पर ड्राइव। ये सर्च करने के बाद आपके सामने ये ऐप आ जाएगा। आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में या तो अपडेट कर लेना है या फिर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको ये ऐप सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब आप ऊपर क्लिक करेंगे प्रोफाइल वाले आइकन पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद पहले आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी से लॉगिन करना है। दोस्तों एक बात का आपको ध्यान रखना है, जिस ईमेल आईडी से आप लॉगिन करेंगे वो ईमेल आईडी आपकी वही होनी चाहिए जब आपने अपना मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट करा था उस टाइम जो आपके मोबाइल फ़ोन में ईमेल आईडी थी वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर कर कर इसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके जो मोबाइल फ़ोन में आपके फ़ोटोज़ थे, वीडियोस थी, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर रिकवर होनी स्टार्ट हो जाएगी। फिर आप उन्हें एक एक कर कर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप उन्हें फाइल में जाकर भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वो देखने को मिल जाएगी। जैसे कि अभी के टाइम में हमारे पास एक वीडियो है, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। तो ये वीडियो अभी तक हमारे मोबाइल फ़ोन में सेफ है और अगर हम चाहें तो इसे अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, या फिर अगर हम इस ईमेल आईडी से किसी और मोबाइल फ़ोन में लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर भी ये वीडियो हमारी शो हो जाएगी। तो एक ऑप्शन आपके पास ये होता है, आपके मोबाइल फ़ोन अगर फॉर्मेट होता है तो फोटो वीडियोस वापस लाने का। बाकी कोई और अदर ऑप्शन आपके पास नहीं है फोटो वीडियो वापस लाने के। जो भी ऑप्शन थे फोटो वीडियो वापस लाने के, मैंने आपको इस वीडियो में उनके बारे में जानकारी दे दी है। अगर आपके फोटो और वीडियोस वापस आ गई है तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब चलिए मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।